बहुत हृदय विदारक दो घटनाएं अभी हाल ही में घटी UTTAR PRADESH के अंदर में, जिसमें से एक घटना हाथरस की है तो दूसरी अभी जो है उसका जनता में आक्रोश अभी ख़त्म भी नहीं हुआ था कि दूसरी घटना दिल दहलाने वाली अभी सामने आई है। एक बलरामपुर की घटना है जिसमें कि एक बहुजन बेटी को विद्यालय में गई हुई थी और वहां से लौटते समय उसके साथ जो है कुछ दरिंदे लोगों ने मिलकर के RAPE किया और उसको भी मार डाला। ये दो घटनाएं अभी सामने आई हैं, जिसमें से कि हाथरस का जो मामला है, अमीषा नाम की जो वाल्मीकि समाज की लड़की है, ये वास्तव में जब कोई ब्राह्मण या यूरेशियाई जब लोग, यूरेशियाई विदेशी लोग जब बहुजन समाज की बच्चियों के साथ में दुराचार करते हैं तब वो एक जाति विशेष की बच्ची हो जाती है। वहीं पर जब यूरेशियाई कौम के जो सवर्ण लोग हैं उनके बच्चियों के साथ में जब कोई घटना होती है तब वो जोर जोर से उनकी मीडिया चिल्लाने का काम करती है कि ये हिंदुओं के साथ ऐसा हो रहा है और पूरे देश की बच्ची हो जाती है, वो हिंदू समाज की बच्ची हो जाती है। लेकिन जैसे ही ये सवर्ण लोग बहुजन समाज की बेटियों के साथ में दुराचार करते हैं तो वो फिर हिंदू समाज की लड़की नहीं हो रह जाती, वह केवल मात्र एक जाति विशेष की लड़की बन करके रह जाती है और इस तरह से उसकी आवाज़ को दबा दिया जाता है। आज पूरे देश में ये पूरी तरह से आग की तरह फैल चुका है और पूरे देश की जनता सड़कों पर आ रही है। हाथरस के अंदर में जो घटना हुई है उसमें जो है जितना दोषी वहाँ की हत्यारोपी है उससे कम दोषी वहाँ का प्रशासन नहीं है। हुआ क्या कि अमीषा नाम की जो लड़की थी वो उसकी माँ जो है घास लेने के लिए गई थी और वो घास लेने के लिए उसकी बच्ची भी गई जब उठा के लाने के लिए, तो रास्ते में उसको क्या मालूम था कि घात लगा करके बैठे हुए जो सवर्ण लोग हैं वो लोग उसकी इज्जत आबरू और उसकी जान के प्यासे बैठे हुए हैं दरिंदे लोग, उसको मालूम नहीं था और उसको रास्ते में से ही अगवा करके उसके साथ सामूहिक रूप से इन लोगों ने दुराचार किया। निश्चित रूप से जिन चार लोगों को बताया जा रहा है वो चार लोग नहीं थे उसमें। अगर उसकी उच्च स्तरीय जांच हो तो निश्चित रूप से उसमें संख्या बढ़ेगी, क्योंकि चार लोग जिस तरह से अंजाम दिया गया वो चार लोगों के बस की बात नहीं है। और वो शरीर से भी हृष्ट पुष्ट थी और बालिग लड़की थी, और अगर चार लोग होते तो वो लड़ती झगड़ती। तो जिस तरह से उसके साथ दर्दनाक घटनाएं हुई हैं कि उसके साथ जबरदस्ती सामूहिक रूप से जो है इन लोगों ने दुराचार किया, उसके बाद उसकी वो खुद बयान ना कर सके कि वो लोग फंस ना पाए, वो बयान ना कर सके इसके लिए उसकी जिह्वा काटी गई और फिर उसके गर्दन को मरोड़ करके गर्दन तोड़ी गई और फिर उसकी रीढ़ की हड्डी तोड़ दी गई। इस तरह से जो दुर्दांत घटनाएं हुई हैं ये निश्चित रूप से इसमें चार लोग नहीं हैं, इसमें संख्या और ज़्यादा है। तो ये लोग इस तरह से घटना को अंजाम दिए। सवाल ये है कि ये लोग RAPE के बाद ऐसा अब सुनने में आ रहा है, जबकि पहले ऐसा कभी इतिहास में पाया नहीं जाता कि ये लोग जो है पहले RAPE करते थे, RAPE करके छोड़ देते थे, लेकिन RAPE करने के बाद जो छोड़ दिया करते थे तो ये अभी उसकी हत्या भी क्यों करते हैं? RAPE करने के बाद उसकी हत्या करने का जो मामला है, जहां तक मेरा मानना है, एक तो फूलन देवी से ये लोग डर गए जब जो है फूलन देवी के साथ में जो बहुजन बेटी थी उसके साथ में जब इन लोगों ने बाईस ठाकुरों ने जो है उसके साथ दुराचार किया, तो उसने जो है इनको बदला लेने के लिए अपनी इज्जत आबरू जो गई हुई थी, लुटी हुई थी, उसका बदला लेने के लिए वो डाकू बनती, डाकुओं की शरण में जाती है और वहाँ से फिर जो है इनको बाईस ठाकुरों को जो लोग जो है उसके साथ दुर्चा दुराचार किए थे, इन लोगों को एक लाइन में खड़ा करके जो है गोलियों से भून दिया। तब से ये लोग डरे हुए हैं कि कहीं कोई फूलन देवी ना बन जाए। तो एक फूलन देवी से इनको जो है इतना बड़ा सबक मिला, इसीलिए जो है ये। और दूसरी बात ये है कि अगर ये दुराचारी लोग बाहर से आकर के दूसरी ल-, किसी लड़की को जो है अगर करते हैं ऐसा, तो निश्चित रूप से वो लड़की अपरिचित होगी, अनजान होगी, उसको कौन जानने वाला है, तो वो दुराचार करने के बाद में जा सकता है। लेकिन अगर दुराचार करने के बाद उसकी जिह्वा काट करके उसके जो है गर्दन को तोड़कर उसकी रीढ़ की हड्डी तोड़ी जा रही है, निश्चित रूप से उनको डर लगा होगा कि कहीं ये मुंह ना खोल दे, फलाने फलाने फला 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 जो है लोग थे इसमें शामिल। उनको अपनी इस निकृष्ट जो है कृत्य का जब डर लगा होगा कि बयान ना कर दे, इसकी वजह से उसके साथ ऐसा किया बाद में RAPE करने के, तो इसका ये भी एक संकेत है कि वो लोग जो है वो उस क्षेत्र के, उस इलाके के ही लोग हैं, कोई बाहरी आदमी नहीं इसमें, वहीं के रहने वाले लोगों ने ऐसा किया। हाथरस जिले के रहने वाले कौन लोगों ने किया? वो लड़की जो है उनके चेहरे को भी बाकायदा जानती थी, उनके नाम को भी जानती होगी और उसके आसपास के हो सकते हैं, इसीलिए जो है लड़की बयान देने, लड़की का बयान देने से उनका खतरा हो सकता था, इसीलिए उनको मारा गया। अभी बहुजनों को ये समझ में आना चाहिए कि ये जो लोग ऐसा कर रहे हैं, आप लोग बार बार इसीलिए जो है न जाने कितने लोग जागरूक करने वाले आपके साथ में आए, आपके समाज में आए, आप लोगों की आंखें नहीं खुल पा रही, आप लोग दोस्त दोस्त और दुश्मन तय नहीं कर पा रहे हो और भुगत रहे हो। आपकी इज्जत नहीं सुरक्षित, आपके बच्चों की जान सुरक्षित नहीं है। उसकी सबसे बड़ी वजह है कि भारत के अंदर में आज तक ये जो बैकवर्ड समाज है, जो सबसे बड़ा हिंदू बना फिर रहा है, ये जो एससी समाज है, भारत की जो ये जो हजारों साल के मजलूम है, सताए हुए पिटाए पिटे पिटाए लोग हैं, आज तक आप लोगों ने अपना दुश्मन तय नहीं कर पाया, इसी की वजह से आपके बच्चियां लुट रही हैं। कितनी कीमत चुकाओगे आप? दोस्त दुश्मन का पहचान करने के बाद में रास्ता अपने आप निकल जाएगा, आप दुश्मन नहीं पहचान रहे हो। अरे ये वही लोग हैं जो आज ओबीसी कहा जाता है, जिनको जिनकी संवैधानिक पहचान है ओबीसी, इनको पहले शूद्र कहा जाता था और इन शूद्र लोगों को पहले के समय पर इन लोगों ने नियम बनाया था, यूरेशियाई विदेशी ब्राह्मणों ने नियम बनाया और क्या किया कि नारी शुद्धिकरण प्रथा इन लोगों के लिए लागू किया था कि इनकी बैकवर्ड समाज की जो बच्चियां जो होंगी शादी विवाह के बाद अपने ससुराल बाद में जाएंगी, सबसे पहले तीन से इक्कीस रात तक ब्राह्मणों ठाकुरों के यहाँ इनको अपनी शारीरिक सेवा देनी पड़ेगी। इनको जो है इनका जब मन भर जाएगा इक्कीस दिन में, उसके बाद ये जो है कहते थे कि हाँ अब ये पवित्र हो गई है, अब इसको ले जा करके रख सकते हो। नारी शुद्धिकरण प्रथा ये लोग इक्कीस दिन तक शुद्ध करते थे। यही लोग देवदासी प्रथा चलाए, यही लोग सती प्रथा चलाए, यही लोग जो है आप लोगों को शूद्रत्व थोप करके आपको आपके पुरखे राजा राज महाराजाओं का जो है राजपाट छीन करके आप लोगों को गुलाम बनाए। आज तक आप लोग अपना दुश्मन नहीं तय कर पाए। अरे बिल्ली भी अपना दुश्मन जानती है, अपने दुश्मन को देखकर भाग जाती है। कुत्ता भी अपना दुश्मन को देख करके भाग जाता है, चूहा भी अपना दुश्मन पहचानता है, पशु पक्षी जो है अपने दुश्मन को पहचानते हैं। लानत है तुम्हारे लोगों पे, इंसान होने पर तुमको इंसान कहने में शर्म आनी चाहिए। कैसे इंसान समझो जाए आपको? आज तक हजारों साल से जो है आप लोगों के साथ में उत्पीड़न होता चला आ रहा है, आपकी इज्जत आबरू जो है लुटती चली आ रही है। आज तक आप लोगों ने अपना दुश्मन नहीं तय कर पाए।
जितने खतरनाक आज के समय पर आपको ये दिखाई दे रहे हैं, इससे कई ज़्यादा गुना खतरनाक, इससे कहीं अधिक गुना खतरनाक जो है ब्राह्मण लोग इतिहास में है। आप लोगों को पढ़ना होगा, समझना होगा इस बात को। इतने ज़्यादा खतरनाक तो अंग्रेज नहीं थे, इतने ज़्यादा खतरनाक तो मुगल नहीं थे। मुगल और अंग्रेजों से भी ज़्यादा खतरनाक ये यूरेशियाई लोग हैं, क्योंकि जातियों में मुगलों और अंग्रेजों ने नहीं बांटा है। आप लोगों की शक्तियों को ध्वस्त करने के लिए, शक्तियां छीण करने के लिए आप लोगों को ये बनाया, जातियों में बांटा गया, ताकि जब भंगी जाति की लड़की वाल्मीकि जाति की लड़की के साथ में जब RAPE हो तो केवल मात्र भंगी ही चिल्लाए। भंगी इसलिए कह रहा हूं कि भंगियों को भी, जिनको ब्राह्मणों जो इस देश के अंदर में जो है बहुत बड़ी सत्ता जिनकी हुआ करती थी, जिन लोगों की इस देश के अंदर में एक बहुत बड़ा साम्राज्य हुआ करता था, ब्राह्मणों ने ऐसे लोगों को सबसे ज़्यादा जो है निकृष्ट जो है और अपमानित जो है पहचान दिया और उनको भंगी बोला। और भंगी बोलने के बाद में जब संविधान लागू हुआ तो इनको सम्मान देने के लिए, झूठा सम्मान देने के लिए वाल्मीकि बोला। वाल्मीकि बोल करके उनकी पहचान का जो है ब्राह्मणीकरण कर दिया। अभी ये राम के भक्त बने घूम रहे हैं। अरे राम राज चालू है ना भाई। तुम वाल्मीकि लोग जो हो रामायण के गुणगान गाते हो, राम के भक्त बने पड़े हुए हो और राम के ही चेले चपाटे ऐसा कर रहे हैं, कोई और नहीं कर रहा है।
National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।